विनोद जी, शुरुआत आपसे कर रही हूं। भ्रष्टाचार पर जंग है, बिहार से लेकर दिल्ली, दिल्ली से लेकर झारखंड, झारखंड से लेकर महाराष्ट्र और महाराष्ट्र से लेकर पश्चिम बंगाल। लेकिन एक नैरेटिव जो बना कि भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई होगी, किसी सूरत नहीं रुकेगी, क्या अब वो नैरेटिव विपक्ष की तरफ झुकता हुआ दिख रहा है? जब विपक्ष ये कह रहा है कि सारे भ्रष्टाचारी इधर आएंगे तो वॉशिंग मशीन में धुल जाएंगे, आंकड़े तकरीबन इसी चीज की तस्दीक करते हैं, तो ये लड़ाई इस पलड़े की तरफ या इस पलड़े की तरफ झुकती है?
देखिए गरिमा जी, थोड़ा सा मैं इसकी पृष्ठभूमि में जाऊंगा। दरअसल भारतीय राजनीति में भ्रष्टाचार का मुद्दा नेहरू जी के ज़माने से रहा है। जीप घोटाला जिसमें कृष्णा टीटी कृष्णामाचारी का इस्तीफा हुआ। इंदिरा जी के ज़माने में तो जयप्रकाश जी का आंदोलन ही पूरा भ्रष्टाचार के मुद्दे पर था, जो उन्नीस सौ चौहत्तर का जेपी मूवमेंट जिसको बोलते हैं या बिहार आंदोलन बोलते हैं। और उसके बाद 89 में, उन्नीस नवासी में विश्वनाथ प्रताप सिंह भ्रष्टाचार के मुद्दे पर, बोफोर्स के मुद्दे पर ही बाहर निकले राजीव गांधी के खिलाफ।
राजीव गांधी सरकार से अलग हुए।
फिर उन्नीस सौ छियानवे में नरसिम्हा राव के खिलाफ जो है हर्षद मेहता से लेकर के बहुत सारे भ्रष्टाचार के मुद्दे, वो झाम शिबू सोरेन वाला मसला, घूसकांड, ये सब रहा। और 2014 में जो है, वो 2004 में भी जो इंडिया शाइनिंग इनका हो रहा था, तब वो विपक्ष ने जो है आपका तहलका और इस तरह के तमाम मुद्दे, ताबूत घोटाला, ये सब सामने लाए थे। और 2014 में तो टू जी, सी ए जी और ये सब सामने थे, कोल स्कैम वगैरह।
कोल स्कैम और सब, हाँ हाँ हाँ।
तो लेकिन फर्क ये है इस मुद्दे में कि हमेशा विपक्ष जो है सरकार को कटघरे में खड़ा करता था भ्रष्टाचार के मुद्दे पर, हमेशा खड़ा करता था और भ्रष्टाचार एक मुद्दा बनता था और उसमें जो भी लोग अपना मतदान करते थे।
इस बार मसला अलग है।
इस बार भ्रम पैदा हो गया भ्रष्टाचार को लेके। भ्रम इसलिए पैदा हो गया कि सरकार ने भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाया और सरकार ने लगातार विपक्ष के नेताओं को कटघरे में खड़ा करते हुए ये कहा कि ये सारे भ्रष्ट हैं और इन भ्रष्टा भ्रष्टाचारियों की सफाई करनी है। लेकिन सरकार की मुहिम कमजोर इसलिए पड़ी कि उन्हीं में से जो पाला बदलते गए उनके खिलाफ कार्रवाइयां रुकती गई या कमजोर होती गई या ढीली होती गई, जो कि इंडियन एक्सप्रेस की पूरी रिपोर्ट में 25 नेताओं के नाम उन्होंने बताए। और उसके बाद इलेक्टोरल बॉन्ड वाला मसला आ गया। तो जब इलेक्टोरल बॉन्ड का मसला आ गया, चुनाव बॉन्ड का, तो उसमें जिस तरह से लेन देन हुआ है सब सब पार्टियों में, और उसमें जो तमाम सारे मामले हैं, कैसे जो है क्विड प्रो को जो है कि आपने ईडी का छापा पड़ा, सीबीआई का छापा पड़ा, फिर उसके बाद उसने इलेक्टोरल बॉन्ड चंदा दे दिया। तो ये भ्रष्टाचार की मुहिम अब दो तरफा हो गई। अब वो कह रहे हैं कि तुम चोर, वो कह रहे हैं तुम चोर।
हम्म, हम्म।
मतलब विपक्ष सरकार और प्रधानमंत्री जी विपक्ष पे आरोप लगा रहे हैं और विपक्ष पलटकर सरकार पर आरोप लगा रहा है सत्ता पक्ष पर।
हाँ। कौन किस पर बीस दिख रहा है?
तो तो इसलिए जो है ये मुझे लगता है कि पहली बार भ्रष्टाचार के मुद्दे पर ये होली खेली जा रही है।
हम्म।
अपनी अपनी पिचकारी लिए दोनों एक दूसरे पर कालिख काला रंग डाल रहे हैं। अब जनता के सामने ये है कि जनता किसकी बात पर भरोसा करेगी।
मुद्दा है वो है जनता के लिए भ्रष्टाचार, कनेक्ट करती है जनता, क्योंकि बड़े बड़े नेता भ्रष्टाचार कर रहे हैं उससे।
नहीं देखिए, भ्रष्टाचार एक मुद्दा है, हाँ। लेकिन अकेला मुद्दा नहीं है भ्रष्टाचार। इसलिए अकेला मुद्दा नहीं है कि आज तक कभी अकेला मुद्दा बन ही नहीं पाया भ्रष्टाचार। विश्वनाथ प्रताप सिंह ने जब राजीव गांधी को हराया था तो मजगर का समीकरण बना था जब हारे थे राजीव गांधी, मतलब मुस्लिम, अहीर, जाट, गुजर, राजपूत। उसके पहले चौधरी चरण सिंह का अजगर का समीकरण बनता था।
नहीं, लेकिन 2013 में मैं अगर जिक्र करूँ विनोद जी, तो भ्रष्टाचार मुद्दा बना, भ्रष्टाचार मुद्दा बना, इंडिया अगेंस्ट करप्शन का इतना लंबा एक अन्ना आंदोलन चला, तकरीबन डेढ़ दो साल वो दिल्ली के रामलीला मैदान में भीड़ जमकर डटी रही, इंडिया अगेंस्ट करप्शन एक मूवमेंट बन गया जिसका फायदा मिला bjp को।
तो ज... नहीं, भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार मुद्दा बना। गरिमा जी, निश्चित निश्चित रूप से बना भ्रष्टाचार मुद्दा, मैं नहीं कह रहा हूं, मैंने कहा लेकिन अकेला वही मुद्दा नहीं बना। उसमें महिलाओं पर अत्याचार भी था, उसमें महिला महंगाई भी थी, उसमें राष्ट्रीय सुरक्षा भी थी, बहुत सारे मुद्दे थे उस समय।
तो महंगाई अब भी है।
और वही मैं कह रहा हूं, तो अकेला भ्रष्टाचार मुद्दा अगर बनता तो लालू प्रसाद यादव की पार्टी को आज बिहार में सबसे बड़ी पार्टी होने नहीं चाहिए था, वो तो कन्विक्टेड है, लेकिन आज भी उनकी पार्टी विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी है। जयललिता को दोबारा चुन के आना ही नहीं चाहिए था जब वो उनके घर से सैंडल और साड़ियां बरामद हुए थे। तो ये मैं कह रहा हूं कि जब वोटर वोट डालने जाता है तो उसके ऊपर भ्रष्टाचार का भी मुद्दा होता है, लेकिन बहुत सारे दूसरे मुद्दे भी होते हैं जिनके आधार पर उसका वोटिंग पैटर्न, उसका राजनीतिक रुझान तय होता है।
मैं दिल्ली के बारे में अगर विनोद जी पूछूं आपसे, क्योंकि दिल्ली इस समय सबसे बड़ा विटनेस सेंटर है, मैं अगर कहूं भ्रष्टाचार को लेकर पूरा।
बहुत गर्म है जी। देखिए, थोड़ा अंग्रेजी अंग्रेजी शब्द कम प्रयोग करिए, राहुल जी हैं पैनल में,
<laughs> राहुल जी हाँ
मुझे तो समाज सावधानी बरतनी पड़ रही है।
बिल्कुल ससम्मान ये आग्रह मैंने स्वीकार कर लिया।
सब
दिल्ली सबसे बड़ा गवाह है, पूरी कैबिनेट इस समय, मुख्यमंत्री खुद जेल में है।
गवाह है।
तो ये जो सात सीटें हैं दिल्ली की, ये भ्रष्टाचार पर वोट करेंगी और करेंगी तो ऊंट किस करवट बैठेगा? केजरीवाल का भ्रष्टाचार भारी पड़ेगा जो bjp कह रही है, या फिर bjp की जो वॉशिंग मशीन है विपक्ष कह रहा है वो भारी पड़ेगा?
देखिए, ये लड़ाई भ्रष्टाचार बनाम राजनीतिक अत्याचार की हो गई है।
अच्छा,
सरकार कह रही है कि ये भ्रष्टाचारी हैं और इन्होंने भ्रष्टाचार किया है, इसका पूरा हिसाब जनता को देना पड़ेगा। हाँ। प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं। विपक्ष कह रहा है कि ये विपक्षी नेताओं को चुन चुन करके उनके ऊपर राजनीतिक अत्याचार किया जा रहा है, उनको जेल भेजा जा रहा है, उनके खिलाफ जांचें हो रही हैं, उनके खिलाफ फर्जी मुकदमे हो रहे हैं। तो कुल मिला के लड़ाई अब इस तरह से हो गई है कि सरकार की तरफ से भ्रष्टाचार और विपक्ष की तरफ से राजनीतिक अत्याचार।
नहीं, विपक्ष बना पाएगा ये अपने फेवर में सेंटीमेंट बना पाएगा विपक्ष?
अब ये तो चुनाव के नतीजे बताएंगे बना कि नहीं बना, लेकिन अगर आप जनता के बीच में जाएं तो दोनों तरह की बात करते हुए लोग मिलते हैं। कुछ लोग ऐसे भी मिलेंगे जो कहेंगे हाँ विपक्षी नेताओं ने भ्रष्टाचार किया है, लेकिन वो फिर वो ये भी कहते हैं कि लेकिन कार्रवाई खाली उन्हीं पर क्यों हो रही है।
हाँ,
तो जब ये सवाल आ जाता है कि कार्रवाई सिर्फ विपक्षी नेताओं पर ही क्यों हो रही है, तो कहीं ना कहीं विपक्ष की बात को बल मिल जाता है। तो इसलिए मुझे लगता है ये ये एक तरह से दोनों पिचकारियों की लड़ाई है दोनों तरफ से।
किसकी बाल्टी में जल्दी पानी खत्म होगा?
अब जो अपनी बात को ज़्यादा नीचे तक ले जा पाएगा उसको बात पर लोग ज़्यादा यकीन करेंगे।
नहीं, लेकिन इसका एक और काउंटर सवाल विनोद, हाँ हाँ यही मैं पूछ रही, उन्होंने शिक्षा को लेकर मुद्दा बनाया, स्कूल को लेकर, मेडिकल फैसिलिटीज को लेकर, वो दिल्ली में पिछले तीन बार से सरकार चला रहे हैं, एमसीडी में अरविंद केजरीवाल है।
अरविंद केजरीवाल का मुद्दा थोड़ा अलग है, मैं बताऊं। और देखिए अरविंद केजरीवाल, आपने एक अभी आपने अभी एक जिक्र किया था 2013 का, इंडिया अगेंस्ट करप्शन का, अन्ना आंदोलन का।
हाँ।
अरविंद केजरीवाल की पूरी जो पार्टी है आम आदमी पार्टी, वो अन्ना आंदोलन के गर्भ से ही निकली है, उसी के उसी का उपज है। यानी भ्रष्टाचार के विरुद्ध सबसे बड़े योद्धा के रूप में अरविंद केजरीवाल भारतीय राजनीति में आते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन दूसरी तरफ गुजरात से आते हैं, वो भी भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक राष्ट्रीय नायक के रूप में सामने आते हैं। अब इनके बीच में जब लड़ाई होती है और उसके बाद अरविंद केजरीवाल पर जब ये शराब घोटाले का आरोप लगता है तो लोगों को आश्चर्य होता है कि अरविंद केजरीवाल ऐसा कर सकते हैं क्या। अब दिल्ली में मसला ये है कि देखिए कुछ नेताओं पर कुछ चीजें चिपक जाती है, कुछ पे नहीं चिपकती हैं।
हाँ, तो किस पर चिपक गई वही पूछ रही हूं मैं आपसे।
अभी अरविंद केजरीवाल वाले मामले पे जो bjp समर्थक हैं वो तो कहेंगे कि यहाँ चोरी की है, लेकिन आम लोगों से अगर आप बात करिए तो उनको लगता है कि मतलब उन्हें थोड़ा भरोसा नहीं होता है। जैसे मोदी जी पर वो आप वो सहारा पेपर में जब नाम वगैरह आए थे सब बिरला पेपर सहारा पेपर में, जिस पे बाद सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया था, तो लोगों को भरोसा नहीं था कि मोदी जी जो है ऐसा कर सकते हैं, इसलिए उन पर भी नहीं चिपका वो। लेकिन यही अरविंद केजरीवाल की बात है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि फायर बैक या फिर जिस तरीके का भ्रष्टाचार को लेकर जंग है, मैदान बना हुआ है, चुनावी अखाड़ा तो छोड़ दीजिए, जंग का अखाड़ा दिल्ली बन गई है सारे bjp के इधर से और आम आदमी पार्टी के इधर से, तो ये फायर बैक करने की स्थिति आपको कम से कम इलेक्टोरल बैटल में नहीं दिखती, दिल्ली में दिखती है।
दिल्ली में दिखती है मुझे, दिल्ली में दिख, दिल्ली के बाहर क्या होगा मैं नहीं कह सकता, लेकिन दिल्ली में निश्चित रूप से ये एक तरह से अरविंद केजरीवाल के प्रति खासकर संजय सिंह को जो जमानत मिली है उसके बाद एक सहानुभूति लोगों में आप देखेंगे तो है।
हाँ, हम्म, सहानुभूति दिखती है।